Hello friends, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में 23 अगस्त के एग्जाम रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उन्हें हम यहाँ सॉल्व करेंगे। So let's start. First question है, राष्ट्रीय भर्ती एजेंसी परीक्षा में स्कोर के आधार पर युवाओं को सरकारी नौकरी देने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? ऑप्शंस हैं उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात या कर्नाटक। तो मध्य प्रदेश राष्ट्रीय भर्ती एजेंसी यानी नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी परीक्षा में स्कोर के आधार पर युवाओं को सरकारी नौकरी देने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी मध्य प्रदेश सही है। तो आप जानते ही हैं कि अभी हाल ही में केंद्रीय सरकार की नौकरियों के लिए उम्मीदवारों का चयन करने के लिए एक ऑनलाइन कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट आयोजित करने के लिए केंद्रीय मंत्रिमंडल ने एक नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी का निर्माण किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विश्वविद्यालय के छात्रों ने गांधीवादी युवा तकनीकी नवाचार पुरस्कार 2020 जीता है? ऑप्शंस हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी, चितकारा यूनिवर्सिटी, जेएनयू या एएमयू। तो चितकारा विश्वविद्यालय के छात्रों ने कृषि नवाचार के क्षेत्र में गांधीवादी युवा तकनीकी नवाचार पुरस्कार 2020 जीता है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी सही है। पुरस्कारों की सूची में चितकारा यूनिवर्सिटी एकमात्र गैर आईआईटी, एनआईटी या आईआईएससी संस्थान बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 के आधार पर देश का सबसे स्वच्छ राज्य कौन है? ऑप्शंस हैं छत्तीसगढ़, झारखंड, उत्तराखंड या मध्य प्रदेश। तो स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 के आधार पर देश का सबसे स्वच्छ राज्य छत्तीसगढ़ है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए सही है। केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा आयोजित स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 के अनुसार छत्तीसगढ़ को देश का सबसे स्वच्छ राज्य घोषित किया गया है। इसमें छत्तीसगढ़ को विभिन्न श्रेणियों में 14 राष्ट्रीय पुरस्कार मिले हैं। छत्तीसगढ़ राज्य में 100% डोर टू डोर कचरा संग्रहण सुनिश्चित किया गया है। छत्तीसगढ़ की बात करें तो छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर है, चीफ मिनिस्टर भूपेश बघेल हैं और गवर्नर अनुसुईया उइके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एसबीआई एमडी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस हैं अश्विनी भाटिया, रजनीश कुमार, प्रवीण गुप्ता या अमित गोयल। तो मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति ने अश्विनी भाटिया को भारतीय स्टेट बैंक लिमिटेड के प्रबंधक निदेशक के रूप में नियुक्त किया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए अश्विनी भाटिया सही है। ये प्रवीण कुमार गुप्ता की जगह लेंगे।
स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की बात करें तो इसकी स्थापना 1955 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसके अध्यक्ष रजनीश कुमार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस खिलाड़ी को खेल रत्न 2020 में नामित किया गया है? ऑप्शंस हैं विराट कोहली, एम एस धोनी, रोहित शर्मा या के एल राहुल। तो रोहित शर्मा को खेल रत्न 2020 में नामित किया गया है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी रोहित शर्मा सही है। इस बार मरियप्पन थंगावेलु, मनिका बत्रा, विनेश फोगाट भी राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वालों में शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस आईआईटी के छात्रों ने 2020 क्यूजी नाम के एक क्षुद्र ग्रह का पता लगाया है? ऑप्शंस हैं आईआईटी बॉम्बे, आईआईटी कानपुर, आईआईटी दिल्ली या आईआईटी खड़गपुर। तो आईआईटी बॉम्बे के छात्रों ने 2020 क्यूजी नाम के एक क्षुद्रग्रह का पता लगाया है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए सही है। ये क्षुद्र ग्रह 16 अगस्त 2020 को पृथ्वी की सतह से केवल 2950 किलोमीटर ऊपर से गुजरा था। एक रिसर्च प्रोजेक्ट पर काम कर रहे आईआईटी बॉम्बे के कुछ छात्रों ने पृथ्वी से इसके गुजरने के कुछ ही घंटों के बाद कैलिफोर्निया के रोबोटिक विकी ट्रांजिएंट फैसिलिटी के डाटा का उपयोग करके इस वस्तु की खोज की। 2020 क्यूजी नाम का ये क्षुद्र ग्रह पृथ्वी के सबसे पास से गुजरने वाला क्षुद्र ग्रह बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोना फाइटर्स नाम का एक गेम लॉन्च हुआ है, ये किसने लॉन्च किया है? ऑप्शंस है डॉक्टर हर्षवर्धन, रमेश पोखरियाल निशंक, नितिन गडकरी या स्मृति ईरानी। तो स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने कोरोना फाइटर्स कोविड 19 पर एक इंटरैक्टिव गेम ऐप लॉन्च किया है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए डॉक्टर हर्षवर्धन सही है। इस गेम में कोविड 19 महामारी से लड़ने के लिए लोगों को सही उपकरण और व्यवहार सीखने के लिए एक नया और बेहद रचनात्मक तरीका प्रस्तुत किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने किस देश के साथ हाल ही में सांस्कृतिक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस हैं यूएसए, इजरायल, यूएई या ऑस्ट्रेलिया। तो भारत और इजरायल ने 20 अगस्त 2020 को एक सांस्कृतिक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी इजरायल सही है। इस समझौते से दोनों देशों के लोगों के इतिहास और संस्कृति के प्रति उनके संबंधों के विकास और विशेष रूप से युवाओं के बीच जागरूकता बढ़ाने में योगदान मिलेगा। इजरायल की बात करें तो इजरायल की कैपिटल जेरूसलम है और इजरायल के प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित हेल्थ केयर पॉड्स किस राज्य सरकार ने लॉन्च किए हैं? ऑप्शंस हैं राजस्थान, उत्तर प्रदेश, कर्नाटका या केरला।
तो कर्नाटका के चिकित्सा शिक्षा मंत्री के सुधाकर ने कोविड 19 जैसी संक्रामक बीमारियों की रोकथाम में प्रयासों को सहायता देने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट आधारित हेल्थ केयर पोर्ट्स लॉन्च किए हैं। तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी कर्नाटका सही है। इन पोर्ट्स में नौ बिस्तर तक हो सकते हैं। ये टीबी, फ्लू और कोविड 19 जैसे वायुजनित रोगों को रोकने में मदद करने के लिए नेगेटिव एयर प्रेशर का उपयोग करता है। बात करें कर्नाटक की तो कर्नाटक की कैपिटल बेंगलुरु है। कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर बी एस येदियुरप्पा हैं और कर्नाटक के गवर्नर वजुभाई वाला हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस कब मनाया गया है? ऑप्शन है 18 अगस्त, 19 अगस्त, 20 अगस्त या 21 अगस्त। तो विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस हर वर्ष 21 अगस्त को मनाया जाता है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन डी 21 अगस्त सही है। इस दिवस को पहली बार 14 दिसंबर 1990 को संयुक्त राष्ट्र की महासभा द्वारा घोषित किया गया था और आज ही के दिन आतंकवाद के पीड़ितों के दिन के रूप में भी मनाया जाता है, जिसे International Day of Remembrance of and Tribute to the Victims of Terrorism कहा जाता है। तो ये थे आज के important questions. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.